और दोस्तो बागे लक्ष्मी का आने वाले एपिसोड का फिजा दिल्चस देखने को मिलेगा दोस्तो जब आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से आखिरकार इस समय रिशी और लक्ष्मी गहर छोड़ने के पीछे भी एक नहीं बलकी समय कई कारण देखने को मिल रहे है आप लोग जानते ही हैं कि इस समय साब साब देखा जा रहा है कि रिशी कुछ भी लक्ष्मी के लिए सुन नहीं सकता क्योंकि रिशी ने बोल दिया है कि लक्ष्मी के लिए मैंने बहुत कुछ सुन भी लिया है और सैन भी कर लिया है आप लोगों को बता देना चाहता एक बार फिर से कहानी एक नहीं बलकी समय कैई और भी टूस्ट आते वे नज़राने वाले हैं क्योंकि सभी को लग रहा था अभी तक कि आखिरकार सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा लेकिन दोस्तों सभी को ये भी पता चल गया है कि नॉर्मल कुछ नहीं होने वाला मलिस्का की साथी रेशी के साथ में आज नहीं बलकी कवी नहीं हो पाएगी ये एक रियल्टी है ये एक बहुत बड़ा सच है दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि कहानी एक नहीं बलकी समें कई मुद्धों में बेहत ज्यादा खास और बेहत ज्यादा अलक देखने को मिल रही है आप लोगों के बीच नहीं बलती ने ज़राने वाली है कि रिसी हम इस समय इस घर को नहीं छोड़ सकते क्ए लक्ष्मी नहीं चाती कि रिसी अपनी मौम नीलंग से किसी पे सुरत हो क्योंकि लक्ष्मी हवैसा सब लोगों का भहला चाहती हुई आई है लेकिन अगर्णा दिल्चस होगा कि आखिरकार क्या और नई जरणी ला पाती है आप लोग जानते ही हैं कि कहानी में एक नहीं बलकी समय कई और भी टोस्ट आते हुए नज़र आने वाले हैं दोस्तों साथी दोस्तों मेरा नाम है रोहित नागर चैनल को सब्सक्राइब करने एक बाद में वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर बत उसके अपने मेरे को इतना सपोर्ट किया है उसके लिए भी मैं दिल से धन्यवाद बोलना चाहूंगा